करती तक नियुकर्ण कि अधिन घुशे रिगार चीटि प्रुदि क्रपशद बुधिनाशा इन वाहा करना रिगार्ची, प्रुदि क्रम्षा तक में इस लेकारी नातर है प्रुदि कि अधिनाशा है जिन पर देवी मा की कृपा है। विजय राज जी बड़े ही रह्म दिल और दानवीर इंसान है। वरीबों की मदद करना इनकी रग रग में बसा है। इसलिए देवी मा का आशिरवाद खासतोर से इनके साथ है। महादेव राए, आज हम तुम्हें एक रहस्यमें मंदर का राज बताने जा रहे हैं। इसे पकड़ो। हमारे भारत की सरजमीन पर कुल 18 शक्ति पीठ हैं। मा के इन पवित्र मंदिरों के बारे में सब को पता है। पर मा के इन सभी 18 पवित्र पुनस्थलों को एक रहस्यमें मंदर नियंत्रित करता है। जिसके बारे में किसी को इल्म नहीं वो राज तुम्हें बताते हैं। किसी एक अंजानी जगह पर पहाडों नदियों और ज़र्नों से होकर गुजरता है। इस राज भरे मंदिर का रास्ता। इस मंदिर की देवी मा का त्रशूर। रुद्र त्रिशूर और जौला मुखी पत्थर जिसके पास हो वो सबसे ताकतवर बन जाता है। जिसे कोई मात नहीं दे सकता और मौत भी उसका कुछ नहीं बिगार सकती। लेकिन अगर इसका गलत इस्तमाल हुआ तो दुनिया में कोहराम मच सकता है। मिसर के लोग इस ताकत के बारे में जान चुके हैं और वो इसे हासिल करना चाहते हैं। इस रहस्य में मंदिर को खोजने के लिए उन्होंने कई मंदिर उजार दिये। पर मा का अशिरवाद, मुजर्गों की पूजा अर्चना और रक्षक की वज़त से वो खाम्याब नहीं हो पाए। महादेव राय जी, 27 बरस में एक बार महाशुक्र ग्रहन आता है। और जब ये ग्रहन पूरा हो जाए, तो मंदिर के अंदर दाखिल होके मा की पूजा अर्चना की जा सकती है। इस ज्वाला मुखी पत्थर के बगएर कोई भी मंदिर में दाखिल नहीं हो सकता। देवी मा का अशिरवाद आपके साथ है, इस लिए ये चमक रहा है। आजी के बाद आपके अौलाद को ये आशिरवाद हासिल होगा। महाशुक्र ग्रहन पास आ रहा है। हम सब को ग्रहन से पहले ही मंदिर पहुचना होगा। मेरा आशिरवाद है। लालची दिवान जग्गु ने उस मंदिर के सारे राज मिसर के एक जालिम कबीले के सरदार मुखतार को बेच दिये। मुखतार और उसकी बीवी फक्तूनी के शैतानी दिमाग में आज भी काला जादू का खुमार सवार है। वो अच्छी तरह जानते हैं कि इस ताकत को पाकर वो भूत, वर्त्मान और भविशे को अपने काबू में कर सकते हैं। मा का त्रिशूल पाकर वो पूरी दुनिया पर हकुमत कर सकते हैं। उन लोगों ने मिस्र के पिरामिड में दुनिया के बड़े-बड़े डॉक्टरों और वज्यानिकों को ममी बना के रखा हुआ है। ताकि रुद्र त्रिशूल और ज्वाला मुखी पत्थर हासिल करके वो इन ममी को फिर से जिंदा कर सकें और उनकी मदद से तबाही पहला सकें। अगर देवी मा का त्रिशूल, रुद्र त्रिशूल और ज्वाला मुखी पत्थर उनके हाथ लग गया, तो मिस्र सबसे ताकतवर मुल्क बन जाएगा और पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा। मिल गया। मुझको मिल गया। जिस राज से दुनिया अंचान थी, आज मेरी मुठी में है। अब इसकी मदद से हिंदुस्तान पर मेरी हुकूमत होगी। उस रुद्र त्रिशूल को हासल करने के बाद, उस असीम मंदिर को हमेशा के लिए तबाख कर दूँगा। मुख्तार, हिंदुस्तान पर हुकूमत करना असान नहीं। भाई जान, आप मेरे शोहर की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। इन से बेहतर कोई नहीं। ऐसी बात नहीं है फक्तोनी, लेकिन उस रहस्मे मंदिर की हिफाज़त खुद देवी मा कर रही है। कौन रक्षा करता है, उनका भगवान। नहीं, एक ऐसा रक्षक जिस पर देवी मा का परदान है। वो पीढ़ी दर पीढ़ी उस मंदिर की हिफाज़त सद्यों से करते आ रहे है। उस रक्षक का नाम है रुद्रा, महा रुद्रा। रुद्र कोई मामूली इंसान नहीं है। वो एक दूफान है, जिस पर देवी मा का हाथ है। उसके हाथों में सौ हाथियों की ताकत है। और उसकी तल्वार में दुश्मन का सर्धर से अलग करने की ताकत है। ये योध्धा तल्वार बाजी का महारती है। ये हावा में उड़ सकता है। पत्थर जैसा इसका बदन है। शोलो की तरह इसके इरादे है। यही है रुद्रा, महारुद्रा। रुट्राकारसमुथ पारहिमात्रिक्रोथ्पराु रुट्राु रुट्राु रुट्रांनंध ईरीध्रां। यूट्रा प्रुट्रा पेस्रेशना घुट्र्मृ। शक्ति पीतन संब्रक्षन रुद्रा शक्तु नाश बर्ज्या मुद्रुद्रा सत्प अवि裡面 के चाहिते रुद्रा वूत्व पड़र्वर पूत्वान जमजैर्थि रुद्रा उख्रनार शिर्हा रुधिरुद्रा छाग करत्का भिद्रा खाबोश हो जाओ मैं ना दो उस शक्तिशाली पीट को तबाह कर दूँगा बलके उस रक्षक के सिर को कलम करके फक्तूनी के कदमों में रख दूँगा ये मुख्तार की सवान है फक्तूनी मेरी जान अब हम दोनों की मुलाकात होगी हिंदुस्तान को हासिल करने के बाद भावी जी ग्रहन पूरा हो चुका है बाहरा आजाई स्वामी जी बेटा होगा या बेटी देवी मा के आशिर्वात से तुम्हें बेटा ही होगा खौफ भी उसे देख के काम जाए किसी से खौफ न खाने वाला शेर दिल हो मंदिर की हिफाज़त करने के लिए वो अपनी जान देने से भी पीछे न हड़े महा शुकर ग्रहन पूरा हो चुका है अब पूजा करने के लिए हमें मंदिर में जाना होगा देवी मा की पूजा करने के बाद रक्षक की ताकत सो गुना बढ़ जाती है और उसे कोई तब तक नहीं मार सकता, जब तक उसकी पीट परवार ना किया जाए महाशक्ति पीट का ये मुख्य द्वार है चाहे कोई कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो दुनिया का कोई भी हथियार या तंत्र मंत्र इस मुख्य द्वार को नहीं खोल सकता है सिवाए इस रुद्र त्रिशूल के, इस रुद्र त्रिशूल के बिना मंदर में दाखिल नहीं हो सकते। यह रास्ता कहां से आ रहा है, कहां जाएगा, किसी को नहीं पता। ज्वाला मुखी पत्थर पर सूरज की रौशनी पढ़ते ही, मंदर का दर्वाजा खुल जाता है। सूरज डूबने के बाद ज्वाला मुखी पत्थर कमजोर हो जाता है। एक और बात, मंदिर का दर्वाजा वो ही खोल सकता है जिसके उपर देवी मा का आशिरवाद हो. झाल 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 प़arlड़ यो एवराए वोर नहीं सेचहनी होसा हिए! प्रभी करते डिल करनेरी के युछ। चीम फश्रड हुडा क्षव वहां शक्ति मान नमो नमह, महा शक्ति शाली देवी माधो मेरा उप्रणाव ये ज्वाला मुखी पत्थर इस मंदिर में अपने आप अपनी जगह पर पहुच जाता है और पूरा मंदिर जगमगा उठता है महा देव राय परम शिव की जटा से पहने वाली पवित्र गंगा के जल में मंदिर के रक्षक को स्नान करके खुद को पवित्र करना होगा गंगा के इस पवित्र जल से स्नान करने से अगनी उसे जू नहीं सकती ये त्रिशूल त्रिमूर्थी की शक्ति का प्रतीक है त्रिशूल में अद्बुत्षक्तियां हैं जो इसे हासिल कर लेगा उसकी ताकत सौगना बढ़ जाएगी ऐसे कितने ही दुष्ट पापियों ने ये त्रिशूल ले जाने की कोशिश की वो पूरी तरह से बरबाद हो गए महादेव रायत हमारे देश की अठारा शक्ति पीठों की प्रतीक हैं यहां के ये अठारा स्टम्ब है दुख्तार हो रही रूद्ग्रा की पीवी बावी अदर चले जाएए बावी मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ बावी अदर चले जाएए बावी आपके हुट्पर यहां बता कहा है रूद्ग्रा मौत से मिलने की बहुत जल्दी है तुझे स्टम्ब कर जल्डी मुलाकात होगी उससे आज तू नहीं बचेगा तेरा सर रूद्ग्रा के हाथों ही कलम होगा पेटा गौर से इन स्टम्बों को देखो यह अठारा अलग-अलग स्टम्ब है स्टम्ब की हर एक मूर्ती देविमा का एक अलग रूप दर्शाती है जब रक्षक त्रिशूल से इन स्टम्बों को छूता है तो त्रिशूल के स्पर्ष से इस स्टम्बों की शक्ति जागरित हो जाती है कर देखो इन अठारा शक्ति पीठों की ब्दाकत और चमतकार रक्षक के अंदर आ जाती है किसी आमशक्स के लिए इस त्रिशूल को उठाना नामंकिन है जैसे ही त्रिशूल को देवी मा के हाथों में रखा जाता है इसकी महा देविये शक्ति और बढ़ जाती है सूरज के ठलते ही मुख्य द्वार बंद हो जाता है अगली पूजा महाशुक्र ग्रहन के वक्त होगी 27 परस बार्थ तूने अपनी माथ को ललकारा अब तू देख तेरी माथ तेरे सामने खड़ी है ये मेरी मौथ नहीं है इसकी मौथ तो मैं हूँ और मेरे आदमी ये अकेला मेरा बाल दी नहीं बाका कर सकता उससे पहले मैं इसे काट डालूगा खौफ से भाग जाएंगे और हम खौफ से जो हारे वो कायर होते हैं तुमसे और तुम्हारी पौच से लड़ने के लिए मैं अकेला ही काफी हूँ मेरे बुजर्गों के दुआ और लोगों का प्यार ही मेरे लिए बर्दान और हथियार है जिसके सर पर जगत माता का हाथ है उसका कोई क्या भिगाड़ेगा मैं तेरे इस मंदिर को तबाक कर दूँगा हिंदोस्तान के नक्षे से इसको मिटा दूँगा फिर वो त्रिशूल अपने साथ ले जाकर अपने सारे पूरवजों को जिंदा करूँगा और इस दुन्या पर हुकूमत करूँगा तेरा सर अपनी बेगम को तोफे में देने का बादक किया है तू मेरे जगत माता के मंदिर में आकर मुझे ललकार रहा है मुझे कसम है मा की तेरे खून से माता के चर्णों का भिशेख करूँगा देवी माता के पवित्रा ठारा शक्ति पीठों का ध्यान करके आज तेरी बली चड़ाऊँगा ओ ये जात माता Por श्ति ऑ़इभा मुझे très के तेरे फिर दो कि लृद्गा भू जिएो आज सुभरी का थकी उऴी का बलका सॉड़ाँगे चर्णा की डिएएएएएएएए कर दो कर दो दो опять रखत कर फिम थो भार भीह रूप उ भीर वेर रखत कर दो भीह रेहत कर दो कर दो भी रुभ भी कर दो ने घरी रह पर रहो अ हिर भू chrom Boy अपलोग जाए अपलोग नक्षागर दूपर इसुक्र करने के लिए पैदा नहीं हुए तुम्हारी रगों में जो खून है वोस रक्षक का है जिसने मंदिर के हिपासत के लिए अपने खुन का आखरी खत्रा तरपाद है जगत माता तुम्हारी रक्षा करेंगी बाबुलाल ले जो मेरे बेटे के अलाबा कोई भी इस दन्वार को निकाल नहीं पाएगा फेर जाओ अम्मी अबाजान कब आएंगे बस आते ही होंगे सीजा मेरे शोहर मुक्तार हिंदुस्तान पर फते करके लौट रहे हैं जाओ पता लगाओ कहां पहुंचे बाप लाओ करना मुक्तार हिंदुस्ता virtually Xся छी बाएचब लेका ले लेवड़ मुक्ता लेगा लेशա लेवande shuttle मुक्तार है बा मुक्तार हिंदुस्तार हिस ヤर रहोंदु delicious मुक्तार है School बाइजान। मुक्तार कहा रह गए भाइजान। क्या उन्होंने वो त्रिशूल हासिल किया जो सबसे शक्ति-शाली है। उन्होंने उस रक्षक का खात्मा किया कि नहीं। बताएजान। आखिर आप कुछ कह क्यों नहीं। क्या हुआ। बाइजान। चुप क्यों हो। बोलते क्यों नहीं। भाइजान। क्या आपकी खामोशी की वज़े जान सकती हूँ। मुक्तार कहा है। आप कुछ बोलते क्यों नहीं। बल के बाद, फक्तुने ने पूरा एक बरस अंधेरे में बिताया। वो अपने शोहर की मौत का बदला लेने के लिए तड़प रही थी। उसने ठान लिया था, कि वो अपने काले जादू और शक्तियों से हिंदुस्तान को तबहा कर देगी। उसने अपने बड़े बेटे के साथ वो किया, जो दुनिया की कुछ। बाल ऱ। पkay पूाँ बाल प्रयों से वो की रोजया की है ह कर्ए हा番 कि रही करूँ ... वहां वही को इतो आक क्वाइण है लोगों मुर्भास्वत्व प्रहत्व आ जै जोंpentर्व आ लोग distributing महादेवराय जी, देवी मा की इस बच्ची पर खास नजर है, वो इसे आशिरवाद दे रही है, ये पथर बहुत चमक रहा है, इसमें इसके दादा जी की सभी खुबिया है स्वामी जी, इसका रक्षक कौन है? जब ये कीस साल के हो जाएगी तो अपने रक्षक को खुद ही पहचान लेगी, वसंत्रितु के महाशुक्र ग्रहन तक इसका खास ख्याल रखें, जै जगत माता पक्तुनी ने अपने शोहर के आँखें निकाल कर अपने बेटे को लगा दी, ताकि वो एक खतरनाक इंसान बन सके सब कुछ हो जाने के बाद उसने अपने बेटे का नाम रखा, राका याँ अपने के विल दुधा कॉछ स्वामी जी आपके कहे मुदाबिक ज्वाला मुखी ले आया महादेव राई जी हम यहां से देवी मा के आठ पवित्र थानों पर जाकर हरिद्वार के पावन कुम्भ मेले में पहुँचेगे आप ये ज्वाला मुखी पत्थर लेकर हमें हरिद्वार में मिलिये इस ज्वाला मुखी पत्थर को गंगा नदी में पवित्र करना पड़ेगा फिर उसके बाद अगर आप चाहें तो बेटी आश्वरिया को सारे राज बता सकते हैं जै जगत माता महादेवराज जी एश्वरिया और इस पत्थर की रक्षा करना अब आपका फर्ज है जैसा आपका हुप देख रहे हो भाईजान मैंने अपने बेटे राका को इस कदर शक्तिशाली बढाया है कि हिंदुस्तान को तबा करने से उसे कोई रोक नहीं सकता दुनिया पर हुकूमत करने के लिए मुझे रुद्रत रिशूल चाहिए और वो जुआल अमुखी पत्थर वो पत्थर तो महादेव राय के पास है उससे वो पत्थर हासिल कर पाना नामुम्किन है आखिर क्यूँ? महादेव राय हिंदुस्तान के हो मिनिस्टर है उसे पाने का कोई तरीका? एक ही रास्ता है उस महादेव राय की बाइस साल के एक बेटी है जो उसकी जिंदगी भी है अपने मकसद में काम्याब होने के लिए उस पत्थर के साथ उस लड़की को भी यहां लाना होगा फैदराबाद में हमारे बहुत सारे आदमी है अगवा करवालो उससे लड़की का नाम क्या है एश्वर्या ओके रूप जाए एए स्टॉप स्टॉप ओके सब कुछ ठीक है आप महफूज है सुभाश राओ क्या है यह सब अब क्या मुसीबत आ गई वच्पन से मैं एक ही बात दोहरा रहा हूं मैं ड्यूटी कर रहा हूं मैं हो सुभाराओ गाय तुंडे ड्यूटी पर आता हूं खा कर चार अंडे ठीक है पर मेरा दिमाग क्यो खा रहे हो अंडे से ज्यादा टेस्टी है इसलिए खा रहा हूं आप आस्मान में रहें या जमीन पर फेर आए एक ही फर्ज है आपकी हिफाज़त करना देख लूँगी तुनों से खतम क्यों ने किया पैसा पहले पैसा अटैक सर इनके पास यह तस्वीर मेली है यह होम मिनिस्टर की बेटी है आखिर कौन लोग है जो होम मिनिस्टर की बेटी के पीछे पड़े हुए है हाई पापा आप किसी ओफिशल ट्रिप के लिए जा रहे है अल दे बेस्ट कल हम सब दोस्त मिलकर कहीं बाहर घूमने जाने का प्लैन बना रहे है सुझे कितना मज़ा आएगा मैं बहुत एक्साइटे हुए नहीं जाओगी यह अगले दो महिने तक घर से बाहर कदम नहीं रखेगी क्या पर क्यों नहीं जा सकती जिद मत करो तुम स्विमिंग करने गई थी तब कुछ घुंडे तुम्हारा पीछा कर रहे तुम्हारी जान को खत्रा है बेटी फिलाल कुछ दिनों के लिए तुम घर नहीं ही रहो की बीटी सुभाश रहो हुजू ऐश्वरिया घर में ही रहेगी सेक्योरिटी और भी कड़ी कर दो जी घलती की गुंजाइश नहीं कोई गलती नहीं हो फ्लाइट का वक्त हो गया बाई क्या मुसीवत है इस मुच्छरो और इसके टीम को देखका लगते हैं जैसे मैं जील में हूँ एक बल भी अपनी मर्जी से जी नहीं सकती मुस्से स्यादा खुशता तुम लगते हो चलो बेबी घर पर है दरवाजे पर पहरा लगवा दो आ आईशू हेलो आईशू टॉमी ह हम घूमने गोईंग तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं हुए तुम लोगो किसा ट्रिपन नहीं जा सकती रैडी ने साफ मना कर दिया अबा डोंट वरी बैक अप प्लैन पहले से बना कर रखा है उल्टी करो चीक एक हंडे के बाद तुम सब दोस्तों को लेकर मेरे कर के उल्लू के पठों राद भर उल्लू की तरह जाक कर नजर रखना कल दूसरी सिक्योरिटी वाले भी हमें जॉइन करने वाले हैं कड़ा मुकाबला होगा चीटी भी दिखे तो पैरों तले रॉन दो इस दीवार से लेकर उस दीवार तक इस छोर से लेकर उस छोर तक यहां जो भी होती है हलचल मुझे उसकी खबर मिलनी चाहिए पल-पल सुबह जब मैं यहां आऊं तो बेवी कितनी भी मिननते करें मैं उनकी चिकनी चुपड़ी बातों में आने वाला नहीं हूँ आज हो मिनिस्टर की बेटी को प्रोटेक्शन दे रहा हूं कल पी एम की ब जैपूर वाव जैपूर अहां उस बुच्छे बॉडी गार्ड और उसके टीम से चुपकर आखर में बाहर आई गये आईए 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 जैपूर में इस्तक्वाल है प्यार से बुला रहा हूं आज आईए अरे हैंसम भाई आईए तुमने हमें हैंसम कहा अरे लोहे की पहचान लोहार ही कर सकता है देखिए इतनी मुहतरमाओं के साथ यहां मत भूमिये इस शहर में बहुत सारे ठरकी है अरे नमस्ते मैडम हमारी A to Z ट्रैवलिंग एजनसी है तुरिस्ट के लिए लाजिंग, बोडिंग, साइड सिंग, काइडिंग, मैं करता हू और यह रही मेरी गाड़ी तुम्हारा अविश्कार किस नाम से हुआ है प्रभू मतलब भगवान है अगली कहींगे आपकी पहचान हुजूर्ण नाचीज को टॉमी तॉमी यानि डॉगी लगता है काड़ता भी तॉमी बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैट करना मैं पक मैंस की फिल्म देखी है अलगता है बेबी अश्वर्या अश्वर्या जागो बेबी मां मैं अपने फ्रेंड्स के साथ ट्रिप पर जा रही हूं सुबाराव सुबह जब तुम यह देखोगे तो सर पीटोगे गायतोंडे अब पढ़ेंगे डंडे मर गए इसत बिट्टी मे बिल गई गायतोंडे कॉलिंग बेबी पिंद्रे से उड़ गई चला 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 मैंडम जी आज भाईजान का दिदार होना मुश्किल है इस रेस को छोड़िये और चलिया यहां से नो वे सल्मान के फिल्म देखे मिना मैं यहां से हिलोंगी भी नहीं टॉमी ब्लैक मिले कर आओ चाहे जितना भी पैसा लगे बाल गनी के ले ना टॉमी बताने ही सल्मान जैसे टाइगर मुझे कब मिलेगा यह हीरो कौन है एंट्री तो बड़ी जबरदस्त मारी है सच कहूं तो छोगरा एक नंबर लग रहा है सच बताऊं तो यह शहजादा लग रहा है बहतर्मा यह ऐसा शहजादा है जो हर दिल पर हुकूमत करता है यह शहजादा भाई जान का सबसे बड़ा फैन है यह खुद भी हीरो से कम नहीं है मैं भी इसका फैन हूँ कुछ भी बोले यार है बहुत स्मार्ट इसके स्मार्टनेस देखके तो लड़कियां अपना दिल पिछा देती है पाइस दूख पांचों जाए तो यहां जाए चलता बाएज़ आजाओ ने यांज़ा अब्दों ने जाया वाइज़ा आनो तो पाइस दिया ने आफिर उक्राइब टिकेट का प्राइस डबर अश्यांत पाईसा निकाल, चल जेव खाली कर, ऐसे दे, अरे दान करने के लिए थोड़ी है, ये नरम करूँ के तेरा कान गरम, तुनाए नहीं देता तेरे को, टिकेट लेके पिच्चर देखेगा या फ्री में तेरी पिच्चर सबको दिखाऊं, कोन है पे तू, शक्ति, कौन, दिल है नदियां हैं, फिर भी पानी की किलत, जिस थेटर में पिक्चर लगी है, उसमें टिकेट की किलत, अगर ब्लैक में टिकेट है, तो उसे खरीदने के लिए पैसे की किलत, चलो यार, एक बार ब्लैक में टिकेट खरीद भी लिए, फिर उसके बाद तुम जैसे आन पर जाहिल ऑकुर अजना कि अचक कि अच्का इबे नचानका के अचित्श टॉक जब स्क्टिड़ा नचित्ष। इस जब सुर्दीब। इंटरवेल खत्म चलो यार जल्दी खत्म करें दूसरा शो भी देखना है मुझे इंटर कसे लूसरा जत्म आत्म करें भॉशकरiste भी health factor स्टम च實ित Ha जत्म मऺ बखिए जत्म बसुरा जिए भी खत्म को सिए गिन भाप dura क्थिडेGAN कि कि अंचιο कि रज अ कि पर भाझते हैं कि रिख अ कि स्ऽिए अरे वा, तुम अकेले दबंग, बाकी सब बबम बबम, अगर मैं होता तो सबको उपर पहुचा देता, लेकिन तुम तो उनको ऐसे धोए रोकड़ा निकाल, क्या? शक्कर गिराना कम कर और रोकड़ा निकाल, ने तो अख्ये बाजार में टोकरा लेके घुमेगा अईसा, लेकिन मैंने तो पांच टिकेट के पैसे दे दिये हैं जुझे ने ये टिकेट का पैसा नहीं, फाइट का पैसा है, एक खोपड़ी का एक हजार तो दस खोपड़ी का दस हजार हमने लड़ने के लिए बोला था क्या, ये गरीब लोगा, अमीर देकर पीछे ही पड़ जाते हैं तेरे इस खिलोने का खिलवाड होने से बचा है, पिक्चर देखनी है या नहीं मैं तुम्हे देख रूँगी विश्यू देख रूँगी हाँ चलो न, चलो न, चलो न, चलो न, चलो न, चलो, चलो, एलो, बारस, फोन लगा उसे, अलो, जैकी, महादेव राय जी यहां आ है, बिना किसी सिक्योरिटी के, हाँ, हाँ, आगे बोलो, बताओ मुलाकात कब करनी, आज मूट नहीं है, पर सौन, कहा पर, जगाबात में बताऊंगा, मीटिंग तो आज तैह हुई थी, जैकी कब क्या करता है, कोई नहीं जानता है, कब, कहां, कैसे और किस के साथ, सब मैं तैह करता हूँ, वो कह रहा है कि हमसे परसों मिलेगा, डैमिट, घद्दार, ये वो जग्गु नहीं है, जो कभी आपका खित्मतकार था, अब ये जैकी के नाम से मशूर है, अब ये दो नंबर के धंदे का बेताज बाश्या है, बड़े-बड़े लोग इसके नाम सिकाते हैं, जहां तक नजर डालो उसका ही इलाका है, सुनिये, गर्ज हमें, धंडे दिमाग से काम दिजिए, बोलो सावित, सुनिये जी, हो मिनिस्टर की बेटी बिना किसी को इतला किये, ट्रिप पर गई है, सर, ये बात राज ही रहनी चाहिए, इस फाइल में उसके तस्वीर और बाकी जानकारी है, खबर मिली है कि वो जैपूर में है, और ये बात राज ही रहनी चाहिए, ये रईस खांदान की इजट का सवा अगर आपकी मर्जी है कि ये राज रहे, तो ये राज ही रहेगा, बेहन, महाशुकर ग्रहन के लिए सिर्फ 40 दिन बाकी है, किसी भी कीमत पर वो ज्वाला मुखी पत्तर हमें हासल करना होगा, और अभी तक हमारे लोगों ने उस लड़की को अगवा भी नहीं किया है, फि दिदार कीजिये महरानगढ की लाखा, अरे नाम तो हमें भी पता है, इस किले का हितिहास पताओ, तुम्हारे जैसा ठककन नहीं है, अगर इस किले के चप्पे-चप्पे को जानना चाहते हो, तो हमारे प्रोफेसर साहब से मुलाकात करनी होगी, प्रोफेसर साहब आजिर ह यह कावबई लुटे रहा? यह लुटे रहा ही, तुम्हारा गाइड है, यह लुटे रहा? प्रेले ही बोला था ना, फ्रीलांसर हूँ, गाड़ी का भाड़ा निकल जाता है, मुझे तो लगता है भाड़े से यह अपना घर खरीद लेगा, चलो अब जो काम है वो करो, प् करना मैं, रुट कहिए शहजादे, मैडम सिक्सर के फिराक में रहेंगी, तो बोल्ड हो जाएंगी, तो मैं निकालोंगी, ठीक है, पर इससे कहदा ना कि साफ साफ भाशा में संझाए, अलग चार्ज लगेगा, अरे सार, इंगलिश में संझाओ ना, प्लीज इंगलिश की कई टाइप की इंगलिश होती है, अमेरिका की एकसेंट इंगलिश, ब्रिटिशर के क्लीन इंगलिश, यंग्स्टर की स्लैंग इंगलिश और तुम जैसों की वीक इंगलिश, इस्ट की इंगलिश हो, तुम जैसे एंपड गमार के लिए मेरे पास मुंबई या इंगलिश ह इसके पास तो काफी ग्यान है पूछो इससे मेरे साथ बाटेगा क्या देखो ये कोई मामूली गाइड नहीं है बहुत उची हस्ती है जल्दी से भावताव कर लो अरे ने ने मेरे हाथ पे जो आता है मैं उसे जारे नहीं देता राजा उपर से देखेंग और रानी सामने से ठिंचेक करेंग ठिंचेक वाट इस सिपाही डूइंग मच्छर मारिंग अनस्लीपिंग और हमको तुम चुना लगा हुईंग शकल देखके पुड़ी बांता है यह तोब कितना मस्त है यह तोब 1863 में बनें राजा इसे उठा के 1904 में यहां लेके आईंग यहां 150 और तोपे होईंग वो कौन सा किला है रूडल पे कौन से किले का करिंग यह वाला यह तो इसके बारे में पूझ उसके लिए एक्स्ट्रा है क्या यह चलता है यह चलता है तेमाग फोटो ले लेना तुमने आज हमारे साथ काफी क्यान बाटा यह लो अपना पैसा ले लो हमें एक रुपया नहीं देंगे बलकि आठ हजार रुपए यह हमें देगा मैं दूंगा वो क्यों सीधा हिसाब है हीटर के बाहर तुमने रोक सुनो प्रभू तुमारे लुटेरे को तो हमने लूट लिया अब तू ज्यादा शाणा बनेगा तो तेरा दाना पानी बंद कर दूगा समझा ना चलो परियो और ने तो क्या देखो चेहरा कैसे लटका हुआ है यहां तो दूर दूर तक कोई कुटा भी नजर नहीं आ रहा है कहीं इस दूप में मैं पिघल न जाओं यह दोस्तों वहां देखो आँ चलो चलो बहुत प्यास लगी है चलो ठंड़ ठंड़ कोल्डरिंग पीते हैं जल्दी जल्दी देटो देटो एक मीट ठंड़ ठंड़ कोल्रिंग पीने नहीं आए तो गर्म गरम चाय पीएंगे उई मा इतनी गर्मी में चाय बिना तवे के यह चाय कैसे सेखेगा अजिए मा रेगिस्तान में चाय का अलगी मसा है वाउ देखो तो टॉमी यह तो हमारे पीछे ही बढ़ गया अगर अब इसने पैसे मागे ना तो इसके पैसों की चिता बना के इसे भस्म कर दूंगा एक चाय देना यह लो बेटर हमें इससे होश्या रहना पड़ेगा खांदानी लुटे रहा है क्राइम मास्टर गोगो का भांजा चोचो बेटा पैसे हैं हिरोईन देगी ना पैसा ए हलो तेरी चाय का पैसा मैं क्यों दूँ पूरा किला फ्री में घुमी दो रिपे की चाय नहीं पिला सकती तुने जब से यहां कदम रखाये तुझे लोफ्रों से बचाया फुकट का किला दिखाया उसका हिसाब कौन करेगा एक बात और सुन ले तुने जो नोटंगी की वो मुझे रास निया उसका एक हजार एक्स्ट्रा लगता है बदला लेने आया है बदला यह क्या लेगा बदला तो मैं अभी दिखवाती हूं में क्या चीज हूं रेकिस्तान में रेंगते हुए भुगांगी इसे सुनी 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 आप लोगों से काम है वो जो आदमी ने उसकी दुलाई करनी है मैं आप सबको पैसा दूंगी जितना मंगी होता है अरे चुड़ी पागल खाने से नहीं भागा हूं इस पूरे ट्रिप में मुझे दो हजार का चुना लगा दिया चला अरे वो दो हजार भी दे देंगे और इसको पचाने का एक्स्ट्रा दे देंगे प्लीज चलो क्या हो आशक्ति भाई क्या कर रहे हो खुछ नहीं कांटों को हटा के गुलाब के हिफासत की है शो मिस कर दिया तुमने तुमने हिफासत की फिर तो बहुत रोकड़ा मिला होगा अगर भाईया नहीं होते तो भावी किसी और की हो जाती वही तो मिया पता ही नहीं चलता हमारा हीरो कब तंबु में बंबु गार दे समझे है अगर ऐसा चलता रहा तो हमारा छोला खाली हो जाएगा और ये बॉक् अगर ये हमारे साथ शामिल हो जाए तो हम चूल कर सकते हैं अरे प्रभु मना लेकिन रोकड़ा लगेगा अरे टोकरा भर कर दूगा में तुम शहजादी को मना मैं शहजादे से बात करता हूं ठीक है आईशू मेरी आखरी ख्वाइश पूरी नहीं करोगी क्या ठीक है या अब लगां पाड़ के इंचे चलो दोनों मान गये तो हाथ मिलाते हैं चले क्यों इस रिगिस्तान में रात बिताएंगे उससे को इंतिजाम करें भाइया वाह कितना लंबा दूर वी रहे है एक घंटा चलना पड़ेगा ये भी एक नगीना है ये भी कमाल का नमुना है अगर रेगिस्तान में कहीं भी टेंट लग सकता था तो आप इतना चला के हमारे बॉड़ी को डेंट क्यों करवा है चलना फिरना सेहत के लिए अच्छा होता है तू नहीं समझेगा कुल्ला करके पानी वेस्ट मत कर वरना ए सुनो शक्ती सोने का टाइम हो गया तो लोरी सुनाओ क्या तुमसे तो बिलकुल नहीं सुननी कल सुबह मुझे नहने के लिए दो बाल्टी पानी चाहिए होगा वो भी एक दम ठंदा आईशू यहां एक बून पानी ढूनने के लिए इतनी महनत लग रही है और तुमें सु किया पांच हजार अईशू गाओ में तुम्हें पांच हजार में पूरा का पूरा कुआ खोद दिया था मुझे कुछ नहीं सुना पैसा मूपे मारो मुझे तो ढंडे पानी सहीन आना है फिल्म की टिकेट हो यह पानी की पके यह तो दोनों हाथ से बटोर रहा है सुनो उन यह क्या मैंने आज तक पैसो के लिए किसी को इस हद तक जाते नहीं देखा यह देख दो बालडी पानी के लिए पता नहीं कितना चला होगा यह खुड टोपी पहनता है पर दूसरों को टोपी नहीं पहनाता है तॉमी क्या देख रहे हो क्या होगा मतलब यह तो बनायो इसने दोके बाल्स बड़ा हीरो समझता है ना खुद को एक्टिंग लास चालो तालाब यहां बगल में है और तुमने दसजार रुपे लिए दोके बास कहीं के जो और सुमिसी का केस कर दूगी उनको क्या लगा मैंने धोखा दिया तुम्हारी बदनसीब है कि तुमने तालाब नहीं देखा और यह मेरी खुशनसीब है कि तुम जैसे बदनसीब मुझे मिले चॉइस इस यौस दो बाल्टी पानी में नाओ या इस पूल में तैरो अईशू ऐसे तो यह हमारे सारे पैसे चाट जाएगा चामी मुझे इसके मुन नहीं लगना है चलो यहां से चलो सामान पेकरते हैं बेटा जूले लाल तुम भी जूला जूलेगा बहुत जूली है तो हजार का धन निकाल जूला तू जूल रहा है पैसे मुझसे ले रहा है जूला हम जूले या तुम पैसा तो तुमीद होगे अबे तेरी तुम अगर आवाज निकानी तो रेट डबल ओई मा सूर्ज माबू तीन दिन पहले निकाह हुआ बस घूंगट उठा नहीं जा रहा था उससे पहले मुझे उठा के उट पे बिठा के रेगिस्तान ले आए बीस वाला चश्मा हटा के कुछ बोली है इस डिपार्टमेंट में 20 साल हो गए किसी हमराज को भी राज नहीं बता है मैंने तरो ताजा शादी हो ये बता दीजिए तुझे क्या अपनी बीवी को भी नहीं उसे भी पंचायत रहती है मेरा हर राज दिल की तिजोरी में बंद रहता है तिजोरी का पासवर्ट बताई पासगार infinite को घड़ झाईंडर बंद पासवर हो इसे थैंजोरी को घ्राजरी क्ष़ अर में दीजोरी छाना सवर्टमेंट का पासवर्टमेशर नहीं लिज़ों अधर्धर सब्सक्राइबस then फ यह क्या बत्त में इसकी है सबर रखिए जैकी तुम्हें पता है यहां किसले आए जानता हूँ जानता हूँ यह रुद्र त्रिशूल लेने आए और क्या मैं यहां खायरात बाटने के लिए नहीं वैठाओं कि कोई कुछ भी मांगे और मैं दे दूँ है मैं एक बिजनसमेन हूँ कीमत क्या दोगे बोलो चाहिए तुम्हें मेरी जादात धीरे जवारात जो कुछ भी मेरे पूर्वत छोड़ गए हैं वो सब कुछ तुम्हें देने को तैयार हूँ बस फुत्रिशूल मुझे चाहिए प्लीज महादेव राय तुम तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हो लेकिन जो कीमत तुम मुझे दे रहे हो उतनी तुम्हें एक रात में उड़ा देता हूँ ये तुम गलत कर रहे हो जैकी धोखे से तुमने मेरे पिताजी को मारा फिर भी मैं हाथ जोड़ के तुमसे भीख मांग रहा हूँ जैकी मेरी गुदारिश है प्लीज वो त्रिशूल मुझे दे तो चाहो तो उसके बदले मेरी जान भी ले लो तेरे बाप की जान लेने में फाइदा था तेरी जान का क्या करूँगा तुझे मार कर अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहता है पहले ही मेरे बाप की टोकरी बहुत बद चुकी है घंटी बजी एक मिनट अलो इस बारे मैं सोचता हूँ हर कोई तरस रहा इसके लिए ऐसा भेग तमाशा देख विड़ो चलता हूँ जैकी ये तो जानगा जैकी अरे कहां ले आये हो यहां तो कोई नजर नहीं आ रहा श्री नगर का एक नंबर गेस्ट हाउस है इस गेस्ट हाउस का मालिक दुनिया का आठवा आजूबा है ओ शाबजी आजयाओ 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 हमारे गेस्ट हाउस में आप शब का वेलकम है आजयाओ वाव नेपा से आशान तक कन्या कुमारी से गुजरात तक नेपाली हर्जर माझूग है ने लिए कोई जगा चोड़े है इस बड़े से शहर में हमारा छोटा सा गैस था हूँ शकल तर नौकर जैसी है मालिक कैसे बन गए उसके पीछे बहुत गेरा राज है शाबजी आईए मेरे पीछे मै प्रभू शक्ति इसका आइडिया तो बहुत धासूर शाब जी यह तरकीव दिश्के बाप शेली है अरे इश्क विश्क कुछ नहीं जाइदाद के लिए फसा है इसको प्यार अंधा होता है सेंपल सामने आप सब कर रूम तयार है चल कर आराम कर लिजिए शाब जी मौशन बहुत शुआना है आप यहां कहीं पर भी बैटके पीशकते हो हम यह सब करने नहीं आए हमारा तो रोश्क है चलने की तहीयारी करें उड़ेंगे सर अलो मजनू तुमारी लैला बोल रहा हूं आधा गुंकर ठोला पूल निंस्पेक्टर सन्यासी राव बोलो सन्यासी मिस्र में बैटके तंत्र मंतर करने से कुछ हासिल नहीं होगा खबर मिली है कि वो जैपूर से श्री नगर गई है तूने मुझे एक खोका दिया और बदले में मैंने तुझे यह खबर अगर तुझे और जानकारी चाहिए तो उसके लिए तुझे और पैसा देना होगा दो मैं होम मिनिस्टर है पैसा दोगे तब ही खबर दूँगा मेरे सामने किसी क्या आवाज उची हो मुझे बिलकुल पसंद नहीं अभी क्या भी श्री नगर जाने की तैयारी करो पारण कर देपा हमारा पैसा खाकर कैसे सो रहा है हम जोटकी से वहाँ जाएंगे और उसके संदू कुछी से अपना सारा पैसा ले लेंगे कि अपना दो लूटेंगे उसका भी लूटके लिए आएंगे अधि शाती करो नाव देखो तो कैसे जूम रहे है जोर का जटका है ज्यादा जोर से लगा इनका फोटो लेके सलोन में लगा इसी और की चीज़ पर हाठ डालोगे तो जटका तो लगेगा ही ये है एटियम मशीन रूप की राणी चोरी ना करे इसलिए हिफाज़त करनी पड़ती है अगली बार चुआ तो रॉकेट पे बिठा के उड़ा दूगा फिर सीधा मंगल ग्रे पे जाके एलियन के साथ लूटो खेला ठोकर लगने के बाद ही इंसान को अकल आती है हम सबकी हिम्मत तो धुए के साथ ही उड़ गई चलो चल के सूले लाल तुम लोग रंगे हाथों पकड़े गए और फाइन देना तो बनता है जटका तो पहले से लग गया ना जटका तो सजा थी कैश पेनल्टी है बैटरी चार्ज करने का हजार रुपया लगता है समझा टिच कुले टामी जितना मांग रहा है दिल पीजा चुड़ो इस से प्रमू वो पैसा अंदर है वाई तुम सही कहते थे इसके अंदर भी करेंट है कि कश्मीर में बर्फ बहुत है लेकिन बर्फ के गोले में डालने के लिए तुम नहीं हैं इस लड़की को देखा है नहीं साप नहीं देखा है अई नहीं नहीं आईशू, वहाँ देखो, मैं ये मिशन खत्म करते ही, मिशन हनीमून पर आउँगा, और लाइट जला के हम एक मिट करता हूं, आप यहां गूमने हैं, साइट सिंग कर रहे हैं, यह पंचायती, साइट सिंग नहीं करेंगे, तो क्या साइट में सू करेंगे, अब उन पर ध्य इस लड़की की शकल देखके, इसका आने वाला कल बता सकते हैं, यह अपनी मरजी से शादी करेगी, वैसे भी इस नक्चडी से शादी कौन करेगा, घूर तो ऐसे रही है, जिसे आखों से दिल में गोली मारेगी, रभू ग्यारिंटी के साथ बोलता हूं, जाते वक्त यह ह के दूर पे की टिकेट रखते हैं, किसको, गुडिया को, इसको तो कोई फुकट में भी नहीं देखेगा, तुम गुडिया किसको बोल रहा हूं, तेरे को, अरे, आईशू, यहाँ पर इतनी ठंड है और तू इतनी गरम, इस टेरी खीर को सीधा करना ही पड़ेगा, कोई त माता के आठ मंदीरों में से ये एक है, सच में बहुत सुन्दर है, आईशू, यह किसके खातिर बांधा? शर्मा, क्यों रही है, नाम बता? जस लड़कीनी कभी मंदीर में कदम नहीं रखा, वो आज मन्नत भांग गई है, बता, बता, नाम बता, बता, नाम बता, शर्मा क्यों रही है? है करेंड? दासी रड़की आशा पुऔप पॉपस जाए टीछ एघ मैंने ठाव आटब एठाव जान को फत्रा है जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो हुआ! हुआ! अो! हाइव… birडा! निए रजिए भूँ नि दिए भाएं! अछिए भूँख यह भूँए? पक्तोनी लड़की हमारे हाथ से निकल गई इसकी खबर मुझे मिल चुकी है बताएए क्या ये शक्ति उस लड़की का रक्षक है ओ क्या है ना शाबजी हमारे गेस्टाउस की एक रशम है महमान के शाज हम लोग फोटो खिश वाके रिशेफशन पे लगाते तो आप लोगी भी खिश लू शाबजी क्या खिश लें? फोटो शाबजी, आप भी क्या कॉमेड़ी करते है चलो उस होटल में चलते है गजाब, उस होटल में जाके फोटो दिखाके पुश्ताच करेंगे मुझे वो फोटो क्यों नहीं दिखा रहे है और कॉछ कहना है अर दक करए dan मत केवा है एक टलाश है एक लड़की की तलाश है यह एधर नहीं है श्वर जीं इस लड़की यह तलाश है test यह है यह मेंचाप तो devas 2-3 तर त Inhale floss तो राइट है? यहां राइट है तुम लेट घुम जाओ तुम्हारा जिन्दा रेने का कोई फाइदा नहीं है अरे सुन फॉरण निकलेंगे मजनु रिटन निकाट आगे यहां अरे घर मेरे जो सर है ना वो मेरे जलबात के साथ खेल रहे तुम जलबाती मत हो ना अईशो अब बताओ कहा चलना है चिडिया घर तेरे लिए वही जगह बैता रहे देखने के लिए उंगले नहीं इस बार तो जुद्दिल कहें हरीद्वार क्या बात है हरीद्वार महादेवराजी जैकी फोन नहीं उठा रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि वो इजिप्ट वाले लोग भी रुद्र तिशूल के पीछे पड़े हैं मुझे हरीद्वार जाके स्वामी जी से मिलना है ज्वाला मुखी पत्थर को गंगा जल से पवित्र करना है एश्वारिया क जो भी कहां डूढ़ाँ जैकी से मैं खुद बात करो ना इससे पहले की देर हो जाए आप इंडिया चले जाए तीक है यह मोडन केमरे किना मश्ट ना मैं किना खुब्सर तिख रहा हूं जी ठीक ताक बिख रही है कि अधर प्रिशन का टामें शब कमरें फूल है क्या चाहिए शबजी इस लड़की को देखा है कहीं हमकु तुम्हारा हाथ पशन नहीं आया इसको हटाओ यहां से हमारे यहां भी एक चप्राशीटा उसका भी हातना आशे टैटो था हमको उसका हाथ पशन निया तो हाथ ही कट वाडिया आपने हाथ की शालामती चाहते तो निकलो यहांशे चालो निकलो कहां चाचीना का फोन है शाबजी कहां टक पोशे है हरी तो हाथ हलो लगता है नेटवर्क चला गया नहीं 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 कहां चाला गया सावीत्री ज्वाला मुखी कहां है हो सकता है अश्वर्य अपने साथ ट्रिपर ले गई हो ज्वाला मुखी को गंगा में पवित्र करना था अब क्या होगा नहीं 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 वो नमाश्शी भाई आजाओ, पोँजगे हरी दौार किस रणकी को देखा है, पूजगे के लिए मैं पंडिट ढून कर आता है, खोजनी की जरुवत क्या है, मैं हाजिर हूँ, संकल्प से देरस्तू, संकल्प अभिष्ट से देरस्तू, तथास्तू, आप लोग किस राजी के प्राणी है, बत पूछिये पंडिट जी, इसका ना आने का ठीकाना है, ना जाने का ठीकाना, सब छिडिया घर से भागे हुए जानवर हैं, और ये टॉमी तो ऐसा मो में जो दूसरों को पिगलाता है, पूछा क्या इन्होंने, पूछेंगे क्यों, देख के समझ में आ जाता है, सार, पहले जैपुर, फिर कश्मीर, अब हरी द्वार, जिस लड़की को हम ढूण रहे हैं उसका मिलना बहुत ज़रूर है, इसके अलावा कोई मतलब नहीं, पंडी जी, यहां पर माता जी का एक मंदीर है ना, हो रहा पहाड़ पर, kalian है, आता है, आता है. तरु निंचेनु देविपादं सागे बयानं दोगं अख्या पृति बच्रचेजं अश्टादश शेक्ति रूपं ज्वाना मुखी रक्षक ज्वाना मुखी का रक्षक रक्षक ज्वाना मुखी का रक्षक मिल गया लेकिन कौन है वो और कहां है ज्वाना मुखी रर्मदम्यम जय रक्षक जन्मधन्यम नमशत नमः ज्वाना मुखी स्वच्छ हो गया कहां गया वो वसी वो लड़की कही नजर नहीं आ रहे हैं बड़ तरफ देख लिए बबा तो तो ते से पूझ के बताओ मेरी सुहागराद होगी कि दीश दस्वीर दिखाए माक कसब यह चुकरी इसको तो मैंने अपने कानों से खुद देखा है वो भी यहानी कश्मीर में है दिखाना तो जरा इसको तो मैंने देखा है कमीशन के चकर में जूद बूल रहा है आप जिसे तलाश रहे हैं इसने अभी मुझ से पूझा करवाई है इस दिया था आई शुकरी खोगे यह अरे तुम्हारा ध्यान कानत है ऐसे कैसे खोगे शिक्ती हम यहां से जाना होगा अरे लेकिन अभी तो आए है चलो भी चलो पीस हाँ झतने का Сवामी जी हमोstatic भुब भनावश वडती भुब भनावश इसे उामी जी भुब भत भत मावश इसे कैसे सवामी जी ंभी इसे सवामी भंपा । सवामी जी एक बुरी खबर है आज मेरी जोली खाली है हाँ स्वामेजी मेरी तिजोरी से ज्वाला मुखी पत्थर कहीं खायब हो गया है पता नहीं कहां खो गया स्वामेजी मुम्किन है अश्वरिया अपने साथ ले गई हो मुझे बिना इतला किये कहीं चली गई है गंगा जल में मैं उस कावे शेट नहीं कर पाया, अब मैं क्या करूँ स्वानुची? दुखी मत हो ये महादेव रायजी, हमारी ये कोशिश जरूर काम्याब होगी, ये मा की इच्छा है, इसलिए आज के ही दिन, सही वक्त पर ज्वाला मुखी पत्थर गंगा में पवित्र होआ है, ये कैसे मुम्किन है? ज्वाला मुखी स्वच्छ हो चुका है, इतना ही नहीं, एश्वरिया का रक्षक भी जल्दी मिलने वाला है, उसे जगत माथा का आशिरवाद प्राथ है, स्वामी जी, जैकी ने मुझे वो रुदृत रशूल नहीं दिया, यहां तक कि मैं उसे सब कुछ देने के लिए त स्वामी जी, एश्वरिया हरिद्वार में मौझूद है, इसका मतलब जैसा कि आपने कहा, ज्वाला मुखी का भी शेक हो चुका है, वो ज़रूर एश्वरिया के बास है, पर एश्वरिया है कहा है, क्या बात है, क्या हो गया अवाद पर? एक्सिडेंट अगे, जलो गर्वस चाहे पीते हैं, जलो गर्वस चाहे पीते हैं, भाई, यही है वो चोकरा, उस दिन इसी ने उसे हमसे बचाया था, कि ऐसी मेंमौर सुछा है, क्यों सुछा झाल YDRग झाल आपर बहुरा इए, जा विर आप्राइँ, एक एक उराय्ज किर्फा इदे थे साथा इंदी अबर उपल किर्फा इंदी ना बेए, डिरा इंदी आ और दुछ महान सबने एक मैं श्बने उदी आपरें जुट होगल इंदी आपरें, एक हुआ ना एक दुछ संबर कही है। I need backup immediately over A1 calling, A1 calling I gotcha कर दिए कर दो कि दो कर दो कर दो बाद कर अ कर दो खब खार एंठी है कर दो यह तर्मिनेटर है कुछ एनसे के सिक्रेट एजेंट है शक्ति स्वरूर एक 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 गजड़ गज़ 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 जये को चु को शरोफ को अ जरो एक एक डु कोती है एक तनलाज संदुध्र भार्दार लुणार फार इसी शरोचार पर्रयों झाल लोस्त केल्どもें dalियité हाएएपस संट सुनो बेहन जैकी दुबाई से रुद्र तरिशूल लेकर यहां के लिए रवाना हो चुप इस जगा से वो जिन्दा नहीं लोटेगा क्या हाल है जग्गू वर्मा नए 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 जग्गू वर्मा नए जैकी दा ग्रेड जैकी हमारी दी हुई खेरात से तुमने ये मुकाम हासल किया है और हमीसे घमंड गलत फेमी में जीरी और फक्तुनी उसके बदले में बहुत गहरा राज मैंने ही तुमको बताया था तुमने तो बस उसकी कीमत चुकाई थी खेरात नहीं थी वो सउदा था बताओ जैकी रुद्र त्रशूल कहां है फक्तुने अगर मेरी ये खुद्र त्रशूल तुमारा होगा और अगर मन्जूर नहीं किया न तो बाजार बहुत बड़ा है अरे मैं खुदी एक अजगर है जिसने बचपन से मेरे सिर पे हाथ रखा उसको पचपन की उमर में निकल लिया अजगर कभी किसी का हुआ गया तुमाई मैं ये नागिन इदर साप फेक के मार रही है और त्रिशूल लेके आऊँ क्या मैं शानोंगा शाना हूँ मैं जेक्की तुम मेरे एरिया में आऊगे पैसा मेरे अकाउंट में ट्रांसफर करोगे उसके बाद वो त्रिशूल तेरा विड़ो पक्तोने माँ शुक्र गराण करीब है शेर बादार की तरह अपना रेड़ भी आई हो रहा है अब तो इच सोच क्या करना है बाई बेहन हमें उसकी बात माननी ही होगी और कोई रास्ता नहीं है ममी सॉरी ममी ऐश्वर्या माफ कर दीजे पापा कोई बाद ना बेटी ऐश्वर्या जुआला मुखी कहा है डायमंड बॉक्स कहा है वो जुआला मुखी वो लॉकर में पैसों के बीच रखा हुआ था शायद तुमने गलती से उठाया हो ठेक से याद करो बेटा एश्वर्या याद करो गोल बॉक्स था उस बॉक्स में स्वास्तिक का निशान बना हुआ था बॉक्स कमान एश्वर्या टेल मी कहा है वो बॉक्स नहीं जान्दी अब किसकी बाद कर रहे है मैं क्या कह रहा था सर एश्वरे आभी कितनी मुश्किलों का सामना करने के बाद घर पहुंचे और आप सवाल जावब में लगे हैं मिस्टर श्रिवा जी उस पत्थर का मिलना ज़रूरी है अंडरस्टेंड जो भी इसके साथ थे सबसे पूछ ताश करो मिस्टर प्रताप यस सर शक्ति स्वरूप कहा है बस पहुंच रहे हैं जैसे ही वो आये उनसे कहना फारान आके मुझसे मिले ओके सब्सक्राइब गुण मॉर्णिंग सर मिस्टर शक्ति हमारी इजादत के बिना तुम इस ऑपरेशन पे कैसे चले गए अखिर ओर्डर किस ने दिये तुम्हें इस डिपार्टमेंट में शामिल होने से पहले हम सब एक कसम खाते हैं हम अपने जान की बाजी लगा कर अपने तेश और देश बासियों की हिफाज़त करेंगे उसी कसम ने हमें इजाज़त दी है सर हमारे पास पकी खबर थी सर ये कुछ आतंगबादी होटल में छिपे हुए हैं जब उनको खतम किया तब पता चला कि उनका टार्गेट होम मिनिस्टर साहब की बेटी है इसलिए मैं सिक्योरिटी का जाइजा लेने के लिए उनके घर गया था और मैंने देखा कि एशवरिया वहां से भाग रही मुझे पूरा यकीन था कि टेरिरिस्ट एशवरिया का पीछा जरूर करेंगे उसी दिन से वो मेरा टार्गेट बन गए यही वज़ाए कि मैं गाइड बन कर एशवरिया से बहाएं नतीचा आपके सामने है उनके ग्रूप का चीफ वसीम हमारी गिरफ्त में ओके रवी क्या इसने अपना मूँ खोला एसीब बैनर जी के कतले के पीछे इसी का हाथ है अभी तक इसने एक लवज नहीं कहा सर आपके इजाज़त हो तो मैं एक घंटे के लिए अंदर जाना चाता हूँ आई विल मेक हिम टॉक शक्ती ये काम आफिसर रवी का है तुम इसमें दखल मत दो जैसा आपका है तुनो महन मुझे ख़बर मिली है कि वसीम दुश्मनों के हाथ लग गया है उसे बहुत सख्त निगरानी में रखा गया है ग्रहन करीब आ रहा है हमें कुछ करना होगा आपके सारे सवालों का जवाब है मेरी ताकत मेरा गुरूर राका जाओ बेटा इंतिकाम को पूरा करो कड़वी बात कह रहे हो पर सची है कितनी भी कसरत कर लीजे पर आपकी तोन अंदर नहीं जाएगा ये कलका लड़का तुम देखना मैं इसे सस्पेंट करूँगा कहीं का नहीं छड़ूँगा डिपार्टमेंट से निकाल दूँगा मुझसे जबान लाड़ता है डिपार्टमेंट का चेफ हो पर मेरे ही नहीं सुनता है ये आप किसकी बात कर रहे हैं जी परे की तो है एने से स्पेशल ऑफिसर महान शक्ति स्वरूप शुक्रिया डाड आखिर आप मानी गए कि मैं होनहार हूँ देख रही हो जो दूद तुमने मेरे लिए लाया था वो खुद पी रहा है आपको इसकी क्या जरूरत वैसे ही आपकी तोन काफी बाहर निकली हुई है हाँ ये बात तो सब्सक्राइब बाप मूँ लेकिन इसका बड़ा बाही लगता हूँ अंडर कवर अंडर कवर करके मुझे अंडर्ग्राउंड कर देगाई अंडर कवर का क्या बुक पब्लिश करना है हमारा रिष्टा राज ही रहना चाहिए आपसे बात ही करना बेखा अंडर कवर कहिके खुद तो कवर से चौका चक्का मार रहे हो लेकिन आश्वर्या को क्लीन बोल कर दिया है मेरे पास सारी ख़बर है मिस्टर शिवा जी सस्पेंस को सस्पेंस ही रहने दीजे नहीं तो अराम से बेटा अराम से क्या तुम सुवी सुवे मेरे बेटे के पीछे लग गए आखिर कोई बेटे के जनम दिन पे उसे परिशान करता है मा करने दो गुसा मैं जानता हूँ इनके गुस्से में भी प्यार है और डार्ट में दुआ है जल्दी से दूद खतम करो तैयार हो जाओ मंदर जाना है ये तो काफी खूबसूरत है मैडम हो मिनिस्टर जी की बेटी आई है शक्ति ने जिसकी जान नमस्ते आंटी मुझे तो ये बिल्कुल देवी मा का रूप लग रही है बहुत ही ज्यादा ख्याल रख ना इसका इनकी हिफादत मैं क्या करूँ शक्ति सर है न इन पर एक आज भी आने नहीं देंगे और ये भी तो शक्ति सर को बहुत पसंद करती है बस शादी करवा दीजिए शादी? तुम मेरे बेटे से प्यार करती है नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है जब कोई बात ही नहीं है तो मसला यहीं खतम करते हैं पक्वास मत करूँ अँटी शक्ति के पास मेरा कुछ सामान रह गया है क्या मैं ले आउँ? हाँ, जाओ ले आओ, वो बेड्रूम में अपने एक हग भी दे देना, जाओ मैडम की जुबान थोड़ी स्लिफ हो गई ओक्या का, ओक्या थोड़ा टेंशन में आ गई ए, तुम यहां क्या कर रही हो, यह सब तो मेरी चीज है मेरी तस्वीरे तुम्हारी कब से हो गई तो हमेशा तुम मेरी तस्वीरे खीच रहे थे जुबान ना सहे, दिल तो पड़ सकता हूँ तैयार हो गए शक्ति तुम अपना कुछ सामान लेने आई थी, तुम्हें मिला के नहीं कितना पसारा कर रखता है मिल गए आंटी, शक्ति की वज़े से ही मैं उसे ठूण पाई तुम भी हमारे साथ मंदर चलो, आज इसका जनम दिन है जनम दिन मबारक हो शक्ति मैं नहीं जानती थी, वन्हें कोई तौफा लेकी ज़रूर आती तौफा तो इसे मिल चुका है तुम जैसे कुपसूरत लड़की इससे जो मिल गए, चलो हलो, तुम कैसे हो जाकी? हाँ, बोलने विडू तुम्हारी जो भी शर्ते हैं, उन्हें पुरा करने के लिए बहन ने मन्जूरी दे दी है वाक्त, जगह और कीम्मत, ये सब तैय करने का हक मेरा है विडू रूल्स मेट बाइ मी, चैकी सर, दुनिया के मशहूर लॉकर सेक्यूरिटी स्पेशलिस्ट, अवतार यहां आ चुका है अवतार मिस्टर जैकी, आप नसीब वाले हैं वो कैसे? क्योंकि आपके बाद मुझे सर नगीना है और अंग्रेजों ने अपने कोहिनूर हीरे की इफाज़त करने मुझे रखा था लेकिन पता नहीं वहां पे एक मक्खी अंदर आ गया और उसने हीरे को अगंदा कर दिया और उसे हमने मार दिया लेकिन हमारा इगो हर्च हो गया हमने रिजाइन कर दिया अगर यहां गल्ती होई न तो नौकरी से नहीं जाएगा विड़ू अरे आतर रहम दिल है दुनिया से जाएगा इंतिजा मत देख लीजिए मेरे पीशे आईए प्लीज सिंचनाथी पबलाबू अमे दरवाजे फुल जा तू यह क्या है हवा में कैसा लड़ता है अभी बताते हैं आगे हाओ इसे कहते हैं साइन्टिफिक सिक्योरिटी मैं हूँ अतार इसके आस पास मैंने एक ऐसा लेजर पीम का जाल बिशादी आए जिसे कोई नहीं देख सकता और छूने वाला देखते ही है शवाश विडियो अतार बहुत पसंद आयता रही है यह जुकाड़ हाँ शच्च या अंग्रेजी नगीना मेरा यह नहीं मेरा यह नहीं मेरा यह पस्वर्ण है अलो जैकी सुन पारस आयम सॉरी एजिप्ट के फक्तूनी ने अपनी शर्ते मन्जूर कर ली आप कोछ नहीं ह अलो महादेवराय जी जैकी ने त्रिशूल देने से इंकार कर दिया है वाट मेरी हर कोशिश नाकाम रही है उस धोके बाज ने मिस्ट्र वालों के साथ हाथ मिला लिया है अब हम क्या करें पता नहीं मेरे तो कुछ भी पल्ले नहीं पड़ दा है स्वामी जी ज्वाला मुखी पत्थर आश्वरिया के पास नहीं है जग्गू वर्मा ने त्रिशूल देने से साफ इंकार कर दिया है और वो उस त्रिशूल को फक्तूनी को बेचना चाह रहा है अब मैं क्या करूँ स्वामी जी देवी मा के आशिरवात से सब ठीक होगा तुम लोग यही धेरो यादेवी सर भूतेशू शक्ति रूपेन सस्थिता नमस्तासै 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 नमो नमा शायद यह वही बॉक्स है जिसे तुम्हारे पापा तलाश रहे थी मुझे यह बॉक्स हरीद्वार में मिला शक्ति को वह जोला मुखी पत्थर मिल गय है सच में? स्वामी जी, ज्वाला मुखी मिल गया है। मिस्टर शिवा जी, ज्वाला मुखी और आश्वारिया को लेकर फोरण हम पी पहुंचिये। हम बस अभी निकलते हैं। लगु कमें। शक्ति कमें। होम मिनिस्टर साब का ज्वाला मुखी पत्थर मिल गया है। चीफ उसे लेकर हम पी रवाना हुए है। शक्ति, यहां कुछ गड़बड है। क्या हुआ? ए, कौन है तू? बहिया, जो अलमुखी को लेकर ऑफिसर हम पी जा रहा है। चलो, उसे पकड़ते हैं। लाकू बते हमआ। सरैं किवितै का लेकर हुआ है। कुछी में होजा, रुकनानाही। keeper head sir, रुकनानाही। चलदे रहो। प्रेकी जिए सक्षिए एके टें अव संथ प्रेकी प्रेकी जिए सक्षिए प्रेकी जिए अइसो हुआ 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 लुआ हुआ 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 तूम आँ से अपते दी नुकित दो रवाना हो जाएं मैंने को मुख्यों से अगगे, आप अपषा आए ठाइपे आइपते देख बुख्यों मत दो हैं दैड यह पत्थर लेकर आप हम्पी रवाना हो जाएं ठीक है जोड़ निकलते है छोड़ो जी कर दोड़ो जीकलते है कर दोड़ो एक शका चुका है रक्षक आ चुका है चलो मैं जानता हूँ जगत माता इसे यहां लेकर आई है मैं जानता हूँ यह सब जान के तुम्हें हैरानी होगी तुम नहीं जानते के हम कौन हैं पर हकीकत में हमें तुम्हारा ही इंतजार दे मेरा इंतजार? हाँ बेटा, तुम्हारा ही इंतजार, 27 बरस पहले जो हादसा हुआ था वो तुम्हारे लिए जानना जरूरी है रक्षक के वारिस होने के नाते, तुम्हें अपना फर्ज निभाने और इस मंदिर की रक्षा करने के लिए देवी माने खुद तुम्हें बेजाया यह अखिकात है शक्ती हमने तुम्हें पाल फोस कर बड़ा जरूर किया है शक्ती पर हमने तुम्हें जरम नहीं थिया हाँ बेटा, आज ता 27 साल पहले ठीक इसे ही दिए हमारी कोई अलाद नहीं थी इसलिए हम पूजा करवा रहे थे कभी तुम्हें हूने नहीं ही दूर्गा मा के मंदिर में हम आउलाद כ Republicans मैं बांग रहे ते और उसी वक्त दूर्गा माने तुम्हें हमारी जॉली में डाल दिया कि आया कि था यह सुध्रा रुत्रा रुत्रा स्वामी जी रुत्रा वापस आ गया तुम्हारे पिता के मुलाजिम, तुमसे जुदा होने के बाद अपने होश कमा गी है क्यों अब समझ में आया? यही वज़ा है कि तुम पहला हुए हो, तुम्हें एक बड़ा काम पूरा करना है इसलिए देवी माने इनके हाथों तुम्हारी परवरिश करवाई है पाजूओं में ताकत और किसी का कोई खौफ नहीं इसलिए तुम्हें देश की हिफाज़त के लिए चुना गया है अब मुझे क्या करना है? महाशुकर करण करीब आ रहा है मिस्र के लोग मंदर को तबाह करना चाह रहे हैं हमें ये जवाला मुखी पत्थर तुम्हारे जर्या हासिल हुआ तृशूल को लाने की भी तुम्हारी जिम्मेदारी है वो तृशूल कहा है? धोके से तुम्हेरे पिता का कतल करने के बाद वो जैके दुबई भाग गया है उसी के पास तृशूल है पर उस तृशूल को गहरी निगरानी में रखा हुआ है उसे तुम्हें ही लाना है राका बेटा उठो राका अब कोई भी शास्त्रा मेरे राका का कुछ नहीं बिगार सकता उस तृशूल को जैके ने कहाँ छपा है वो हमेशा जगे बेदलता है बस इतना मालूम है कि वो हमेशा हाई सीकूरिटी में रहता है उस तक पहुचपाना नामुम्किन है हमारे पास एक राश्ता है बस हमें किसी भी कीमत पर सिकूरिटी इंचार्ज अवतार को पटाना हो अवतार ए टकलिया अवतार को बुलाना बोईस कैच इम अरे अरे एक सकिन एक सकिन मैं अवतार जी का असिस्टेंट बना चाहता हूँ उनका पंका हूँ छोड़ दो उसे अरे तुम कौन हो भाई मेरा नाम शक्ति है सर मैं मुंबई से आया हूँ मुंबई से दुबई आये मेरा असिस्टेंट बनने के लिए दुबई क्या है सर अब बंगल ग्रेपर होते तो मैं रॉकेट से वहाँ पहुँच जाता एक मिनिट सर कुछ लाया हूँ रेगिस्तान का नीमू अपने टकले पर लगाए रात भर लगाकर छोड़ दीजे बाल मेरे जैसे घने हो जाएंगे रेगिस्तान से नीमू लाए हिमाले में उगने वाला गाज़वर और पाणी में उगने वाला तर्मूज में ले आते कैसी रही ये लेगेता है सर बॉस आपको पुला रहे है आते हैं बॉस मैं सोच कर रहा था कि आ आप मेरे बॉस बनेगे लेकिन आपका भी बॉस है हमारा कोई बॉस नहीं है उसके दिला का स्कूरू दhीला हो गया है उस दhीले ने हमें बहुत दhील दी है सेक्योरिटी का सारा इंतिजाम हमारा है किस चीज की सेक्योरिटी का इंतिजाम सर्थ जैकी साब के सारे पुराने आइटम की नई तरीके से सेक्योरिटी हमारी है आपको तो म्यूजियम में होना चाहिए सर अभी से म्यूजियम में डाल रहा है मुझे अब बॉस यही जाकिक है कि यही बॉस है, रंगून का रंगीला, बुट्टा गुड़ा रेस में डोड़ा है, कैरेम पॉडर नाक में क्यों डाल रहा है, कैरेम पॉडर नहीं है, अरे हटाओ यह सब, गुरु घंटाल, आपके नाम की घंटिक गले में पादूँगा आपका हाथ सर पर होगा तो मैं हवा से बात करूँगा आपको करूणों रुपे दूगा गुरू का दक्षे ने लिजे आपके सर के चश्मे की कसम ले लीजे ना ने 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 मैं आपको दूँगा एक मिनिट लाते हैं थोड़ा भार ये पचास किरों है कि बागी चे का नीमू अब इसे नीमू शेक पीजिए इसने तो मेरा रस निकाल दिया चाहिल तो ने उसको सब कुछ बता दिया और शोकरा इदर आया कैसे चाल अब बता कितने रिश्वत लेग रिखना चाहेंगे रेगिस्तान की नीमू दिये अब यह नीमू है इसका क्य यह टकले में गिसने के बाद बाल उगाता है आप भी लगाईए अब तेरे नीमू की तो मोबाइल वीडियो लगा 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 शोक लगा है सुना वाइस आप यहां रुकने में खातरा है चलो निकलो यहां से हालो जैकी पैसो का इंतजाम हो गया है त्रिशूल लेने के लिए हम वहां आ रहे है तो पेरे काम कर पैसा लेके मारी नामे मिल ठीक है जैकी अप्राइब काम कौन है अरे कौन है सामने आ सामने आ कौन है तू तेरी मौत गौर से देख तेरा काल हूँ मैं जिस शक्स के पीट पर तु वार करके भागा था जिस आदमी का नाम लेते ही रूह काँ पुट्टे थी रूद्रा मैं उन्हीं का बेटा हूँ तूने क्या सोचा रक्षक की नसल खत्म हो गई उन्हीं का खून आज मेरी रगों में बह रहा है कसम है कि उनकी मौत का बदला आज लेकर रहूँगा अब नहीं बचेगा तू पहले मेरे से तू बच मिशन सक्सेसफुल रूद्रत रिशूल मैंने हासिल कर लिया बस मैं पहुंची रहा हूँ डैट को बता दो महाशुक्र ग्रहन पूरा हुआ सुरज डूबने से पहले पूजा हो जानी चाहिए रक्षक आना होगा क्या हुआ? बात क्या है? तुम ठीक हो न? क्या हुआ है क्या हुआ है अचानाक उसे एक जरूरी काम आ गया बस वो निप्टा के आ जाएगा उसने कहा है कि पूजा शुरू कर दीजे शक्ति आ जाएगा अब पूजा शुरू की ठीक है आईए उम रुदराया मेह ओम नम meanwhile बाई सुनो अब ये सब धोंग बंद करो पर सो पहले मेरा शोहर हिंदुस्तान की तबाई देख सके इसलिए मैंने उसकी आखे इसमें लगा दी अब देखते हैं कौन सा रक्षक तुम्हें बचाने के लिए आता है रक्षक का इंतजार करके कोई फाइदा नहीं कोई नहीं आने वाला पारस तुम्हें हमारी दोस्ती को फक्तूनी के करोडो रुपियों ने खरीद लिया है जो प्रहकादार जिन्दगी भर मैंने तुझे अपना छोटा भाई माना कर छोपियों याला जो आला मुखी दो उसे जै जगत माता जै जगत माता जै जगत माता त्रिशूल त्रिशूल कहा है राका वो रहा शक्ति शाली त्रिशूल ले आ उसे जै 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 मेरे शोहर का खुआब शक्ति शाली त्रिशूल राका, यहां का हर एक स्तंभ, देवी मा का रूप है, हर एक स्तंभ को तोड़ दो, इस मंदिर को तबाह कर दो, साथ ही हिंदुस्तान को भी, आज मुक्तार अपनी आखों से हिंदुस्तान की तबाही देखेगा, जाओ, जाओ राका, मिटा दो इस मंदिर को जगत माता ये तुम्हारे अठारस तंभों को खत्म कर रही है इस शैतान को रोकने के लिए तुम्हें ही कुछ करना होगा इस मंदिर को आपको ही बचाना होगा मा इस मंदिर का रक्षक कहा है माता उसे अपना फर्ज निभाना ही होगा पकड़ लो इसे आप बचो आपब आपसे आप निभाना ही भज माता ही हुँ आपसे आपसे क्पू अiktक क्याम सुन ऐ शैतान इस मंदिर को बचाने के लिए और तुझे सजा देने के लिए साक्षाक जगत माता से ताकत हासिल करके वो आ गया, वो शक्ति स्वरू चाहें कितना भी शक्ति शाली हो बेरे बेडे का सामना नहीं कर सकता राका चाहें कि अली साम बको दूर्ड़। बाल प्रण… भॉर्ण गॉर्ण है बाल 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 ये का वे йह कशकल ये वाल युँशों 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 नुँशों Shakti वुजूर्यास्त का वक्त हो चुका है वक्त हुआ। कि युआ न ऐस्वरे, युह हाँआ, वा-वा decisions कि अ lat net युआ इयों, युआ है हो झाफ युआना, मियों 깊ख आख वल rhetoric रखिर सुंएर भाल बखिर य। रखिर सुंएर प्रुणो कराम रखिर सुंएरा Ja शक्ति, सूरज डूबने से पहले देवी मा के पास त्रिशूल रख दो, अठारवास तंभ बाकी है शक्ति, मैंने अपने शोहर की आखे अपने बेटे राखा में लखा दी थी शैतानों को सजा और नेक लोगों की रख्षा यही है जगत माता की लिला पूरी दुनिया में आमन और जैन बना रहे